हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अभी सीजन चल रहा है बारिश का, यानी कि तेज आंधी तूफान का, जिसमें यानी कि आप देखते हैं कि गांव में जो बिजली के खंभे रहते हैं वो गिर जाते हैं, ट्रांसफार्मर गिर जाते हैं, यानी कि बिजली की जो समस्या है वो काफी तेजी से बढ़ती जा रही है। इतने में यानी कि बिजली की कटौती से परेशान लोग सोचते हैं कि यानी कि घर में एक inverter battery होना बहुत जरूरी होता है, लेकिन inverter battery भी आप लगा देते हैं और बिजली अगर दो से तीन दिन नहीं है तो आप उसे चार्ज कैसे करेंगे battery के? तो इसका निदान है आपके पास होना चाहिए Solar Panel, यानी कि आपके घर की छत पे Solar Panel होना बहुत जरूरी है। अब Solar Panel कौन सा खरीदे, inverter battery कौन सा खरीदे, वो कई सारी ऐसी समस्या उत्पन्न हो जाती हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं, यानी कि एक नॉर्मल आपको एक बल्ब चलाना है और एक पंखा चलाना है तो उसके लिए कितनी battery होनी चाहिए, कौन सा inverter होना चाहिए, या फिर एक हैवी लोड चलाना है तो उसके लिए कितना क्या होना चाहिए। दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं मेरे पास में यहां पर 200 वाट का Zun Solar का Solar Panel है, जो मोनोपार्क Solar Panel है। इसके बाद में यहां पर देख सकते हैं जेड आर ग्यारह सौ मॉडल का एक inverter है, जो solar inverter है। इसके साथ में 40 एच की battery है। अब आप कहेंगे 40 एच की battery कहां पर यूज की जाएगी? दोस्तों 40 एच की battery है, अगर आपकी यानी कि शॉप है, यानी कि दुकान है जिसमें आप पांच से छह घंटे लाइट चलाना चाहते हैं या फिर एक छोटा पंखा चलाना चाहते हैं तो उसके लिए ये battery काफी बढ़िया है। उसके बाद में अगर आप चाहते हैं कि नहीं हमारा तो लोड ज्यादा है, दो पंखे हैं, तीन पंखे हैं, या फिर एक पंखा भी हमें दिन रात चलाना है, उसके लिए आपको जरूरी होती है डेढ़ सौ एच की battery, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब डेढ़ सौ एच की battery को चार्ज करने के लिए आपके पास इस प्रकार के जो 200 वाट के Solar Panel हैं वो आपको तीन Solar Panel लेने होते हैं, यानी कि तीन यानी कि 600 वाट के Solar Panel लगाने होते हैं। लेकिन अगर ये 40 एच की battery है, इसको चार्ज करने के लिए 200 वाट का एक पैनल ही काफी बढ़िया है। तो दोस्तों सबसे पहले अपन देखते हैं inverter का रिव्यू, यानी कि inverter में क्या खासियत है, क्या फीचर्स है, क्या टेक्निकल डिटेल्स है, वो सब कुछ जानेंगे। इसके बाद में battery के बारे में भी जानेंगे और Solar Panel के बारे में भी जानते हैं। दोस्तों अगर inverter के फ्रंट साइड की बात करते हैं तो यहाँ पर मिलती है आपको एक डिजिटल डिस्प्ले, जिसमें आप देख सकते हैं कि अभी यानी कि ग्रिड से इनपुट मिल रहा है या solar से इनपुट मिल रहा है, battery कितनी चार्ज है, डिस्चार्ज है, फॉल्ट है, वो सब कुछ आप इसमें देख सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर मेन पावर ऑन ऑफ का स्विच है, जिसे आप प्रेस करते हैं पावर ऑन हो जाता है, जैसे आप प्रेस करते हैं तो पावर ऑफ हो जाता है। दोस्तों अगर inverter के बैक साइड में आते हैं तो यहां पर मिलता है आपको कूलिंग फैन, जिससे यानी कि inverter हीट होने से बचता है। इसके बाद में यहां पर आप देखते हैं तो एक रेड कलर की केबल है और एक ब्लैक कलर की केबल है। जो रेड वाली केबल है वो जो आप battery है, battery के जो प्लस वाला पॉइंट है उस प्लस वाले पॉइंट से आपको कनेक्ट करना है, और यानी कि जो प्लस वाला पॉइंट है वो पॉजिटिव टर्मिनल रहता है। उसके बाद में जो ब्लैक वाले हैं उसको आपको नेगेटिव टर्मिनल यानी कि battery के जो माइनस वाला पॉइंट है उस पर कनेक्ट करना है। आपको ध्यान रखना है कि ये उल्टे उल्टे कभी भी कनेक्ट नहीं करना है, नहीं तो आपकी Battery खराब हो सकती है या फिर inverter खराब हो सकता है। अगला ऑप्शन यहाँ पर मिलता है ग्रिड और solar सिलेक्शन का। अगर आप नीचे के साइड में इसे रखते हैं तो ग्रिड पर रहेगा, अगर आप ऊपर के साइड में रखेंगे तो यहाँ पर solar पे रहेगा। यानी कि solar पे यानी कि जो इनपुट लेगा वो solar से लेगा और ग्रिड यानी कि ग्रिड से इनपुट लेगा। जो Battery है वो ग्रिड और solar से चार्ज कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखते हैं कि inverter और यूपीएस, अगर इसे आप प्रेस करके रखते हैं तो inverter मोड पे चला जाएगा, अगर आप इसे प्रेस करके रखते हैं तो यूपीएस मोड पे चला जाएगा। अगला ऑप्शन यहाँ पर मिलता है ट्यूबलर और एसएमएफ Battery सिलेक्शन। अगर आपकी Battery यानी कि लीड एसिड ट्यूबलर Battery है तो आप इसे प्रेस करके देखें और ट्यूबलर Battery सेलेक्ट हो जाएगी, जो डिजिटल डिस्प्ले में आप जैसा कि देख पा रहे हैं। अगर इसे ही प्रेस करके रखूंगा मैं तो यहाँ पर एसएमएफ Battery सेलेक्ट हो जाएगी। इसके बाद में यहाँ पर ऐसी फ्यूज है, अगर ये फ्यूज खराब हो जाता है तो इसे घुमा कर आप इसे बाहर निकाल सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आप देख रहे हैं solar वीई माइनस और वीई प्लस, यानी कि solar का कनेक्शन आप यहाँ पे कर सकते हैं। जो माइनस यानी है, जो solar से माइनस पॉइंट है वो यहाँ पे कनेक्ट करना है, solar का जो प्लस पॉइंट है वो यहाँ पे कनेक्ट करना है। नेक्स्ट यहाँ पर एसी आउटपुट का यानी कि घर में जो भी लोड चलाना है तो उसका कनेक्शन आप यहाँ से देंगे। अगर यहाँ पर Battery की बात करते हैं तो यहाँ पर मिलती है आपको solar ट्यूबलर Battery जो है 40 एच की और 60 मंथ की इस पर वारंटी मिलती है और ये सी टेन है और 12 वोल्ट में ही Battery है। नॉर्मल यानी कि आपको एक LED बल्ब चलाना है, एक छोटा पंखा चलाना है तो उसके लिए काफ़ी बेस्ट है। और उसके बाद में अगर नाइट में भी अगर आपको चलाना है तो इसमें कई सारी रेंज में आपको बैटरीज मिल जाती हैं, जिसमें अगर आपको डेढ़ सौ एच की Battery चाहिए तो भी आपको यहाँ पे मिल जाती है। मेरा सजेशन है कि यानी कि अगर आपको नॉर्मल लोड चलाना है तो आप यहाँ पर छोटी Battery खरीद सकते हैं, और अगर आपको हैवी लोड यानी कि थोड़ा सा आपको दो से तीन पंखे चलाने हैं या फिर ज़्यादा टाइम चलाना है तो आप डेढ़ सौ एच की Battery खरीद सकते हैं। दोस्तों अगर यहाँ पर Battery इंस्टॉलेशन की बात करते हैं तो यहाँ पर inverter के बैक साइड में आपको दो केबल दिखाई दे रही है, एक रेड और एक ब्लैक। जो रेड केबल है वो पॉजिटिव टर्मिनल यानी कि Battery के यहाँ पर आप देख रहे हैं प्लस लिखा हुआ है, इस प्लस वाले टर्मिनल पर आपको कनेक्ट करना है। कनेक्ट करने के लिए इसके साथ में आपको नट बोल्ट और वाइसर मिलते हैं, तो इनकी सहायता से आपको कनेक्ट करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर वाइसर ले लेता हूँ और बोल्ट ले लेता हूँ और कनेक्ट कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर मैंने रेड टर्मिनल प्लस के ऊपर कनेक्ट कर दिया है। अब दोस्तों रेड टर्मिनल कनेक्ट करने के बाद बारी आती है यहाँ पर ब्लैक टर्मिनल की। तो ब्लैक टर्मिनल कनेक्ट करना है आपको Battery के माइनस पॉइंट से। तो चलिए मैं ब्लैक टर्मिनल को भी कनेक्ट कर देता हूँ। तो हल्की सी यहाँ पर चिंगारी आती है, डरना नहीं है आपको, करंट का झटका नहीं लगता है। तो इस तरह आप इसे यानी कि दोनों ब्लैक और रेड दोनों टर्मिनल को आप Battery से कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं कि दोनों ही टर्मिनल मैंने Battery से कनेक्ट कर दिए हैं, जहां पर आप देख रहे हैं ये रेड प्लस के ऊपर और ब्लैक माइनस के ऊपर। दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कंप्लीट इंस्टॉलेशन हो चुका है।
यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये जो inverter है इसको पावर on करते हैं अपन, तो अभी आप देख रहे हैं कि ये पावर on हो गया है, inverter रेडी आ गया है। अगर इसे मैं प्रेस करता हूं तो यहाँ पर inverter ऑफ हो जाता है, यानी कि inverter not ready, यानी कि inverter अभी बंद है, तो इसे चालू रखना होता है। दोस्तों अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर एस एम एफ battery दिखाई दे रही है, तो इसे मैं यहाँ पर बैक साइड में जो battery का ऑप्शन है इसे मैं प्रेस करूंगा तो यहाँ पर जो battery है वो ट्यूबलर battery आ गई है। इसके बाद में आप देखते हैं कि ये यूपीएस मोड पे है या फिर inverter मोड पे है। तो आप जैसे ही यहाँ पर प्रेस करते हैं तो यहाँ पर आप देखते हैं कि लोड यूपीएस मोड ऑन है अभी। इसे अगर वापस बंद करना है अपन को तो यहाँ पर inverter मोड ऑन है। इसके साथ में यहाँ पर ग्रिड और जो solar है इसे मैं अगर आपको लाइव दिखाता हूँ तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं कि ये ग्रिड पर है, यानी कि एसी आउट दिखाई दे रहा है आपको और एसी इन दिखाई दे रहा है। अगर मैं यहाँ पर solar पे कर देता हूँ तो यहाँ पर देखिए आप inverter ऑन है और लोड जीरो जीरो वाट है और टेम्परेचर inverter ये पूरा दिखाई देता है। दोस्तों जब भी यानी कि battery को ग्रिड से चार्ज करना है तो इसके बैक साइड में आप देख रहे हैं केबल दी गई है, जिसमें यहाँ पर तीन तरह के वायर हैं, जिसमें जो येलो वाला है वायर उसको आपको ऊपर की साइड में जहां पर न्यूट्रल है वहां पे लगाना है, और यहाँ पर आप देख रहे हैं दोनों वायर को इस तरह आप लगा दीजिए तो आपकी जो battery है वो ग्रिड पे चार्ज होगी। और ग्रिड पे चार्ज होगी पता कैसे करेंगे आप, तो जैसा कि देख पा रहे हैं कि यहाँ पर एसी इन यानी कि एसी इन 250 वाट से ऊपर दिखाई देगा और जो battery वोल्टेज है वो 11.2, 12.2 ऐसे यानी कि बढ़ता हुआ दिखाई देगा। तो इसका मतलब आपकी battery पूर्णतया चार्ज हो रही है। इस, इसके बाद में बारी आती है यहाँ पर solar कनेक्शन की। तो Solar Panel कनेक्शन के लिए आप यहाँ पर 12 वोल्ट के Solar Panel लगा सकते हैं, यानी कि 12 वोल्ट का एक पैनल भी लगा सकते हैं, दो पैनल भी लगा सकते हैं, तीन पैनल भी लगा सकते हैं। अगर यहाँ पर आप 40 एच की battery चार्ज करना चाहते हैं तो 12 वोल्ट का एक पैनल ले लीजिए। एक पैनल अगर आप यानी कि मैक्सिमम अगर 200 वाट का अगर पैनल ले लेते हैं तो यानी कि परमानेंट आपकी battery चार्ज होती रहेगी। उसके बाद में अगर आपके पास 150 एच की battery है और उससे अगर चार्ज करना है तो आप यहाँ पर 200-200 वाट के तीन पैनल ले लीजिए, यानी कि 600 वाट के पैनल आप लगा दीजिए। अब पैनल लगाने के लिए क्या करना है, आप inverter के बैक साइड में आते हैं तो यहाँ पर आप देख रहे हैं प्लस और माइनस लिखा हुआ है, जहां से यानी कि दो वायर निकल रहे हैं पैनल से, यानी कि पैनल के दो वायर निकलते हैं प्लस और माइनस, तो inverter के प्लस से आपको प्लस कनेक्ट करना है और माइनस से माइनस कनेक्ट करना है। इस तरह यानी कि इजीली आप इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पर अगर Solar Panel की बात करते हैं तो यहाँ पर 200 वाट का Solar Panel है, जिसमें आप देख सकते हैं कि फ्रंट साइड में यहाँ पर ब्लैक कलर के जो सेल हैं, यानी कि ये मोनोपर्क सेल हैं, जो यानी कि पॉली से काफी बेहतर इसका आउटपुट रहता है। Solar Panel के बैक साइड में आते हैं तो यहाँ पर आपको मिल जाता है एक जंक्शन बॉक्स जो है I P 68, यानी कि पूरा वेदर प्रूफ है। और दोस्तों जंक्शन बॉक्स से जस्ट नीचे के साइड में आते हैं, यहाँ पर मिलती है आपको टेक्निकल स्पेसिफिकेशन, एक स्टिकर है। यहाँ पर आप देखते हैं मैक्सिमम पावर 200 वाट, यानी कि Solar Panel जो है वो पूरा 200 वाट का है। Open circuit voltage 29.75 voltage, maximum power voltage VMP 24.54 voltage, maximum system voltage 1000 volt है। इसके बाद में यहाँ पर एम्पियर करंट दिए गए हैं, short circuit current आठ पॉइंट उनसत्तर ampere, maximum power current 8.15 ampere और मैक्सिमम फ्यूज रेटिंग 10 एम्पियर है। दोस्तों हम यहाँ पर अगर प्राइस की बात करते हैं तो यहाँ पर जो लेटेस्ट और करंट प्राइस जानने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में website दी गई है, तो website के ऊपर जाइए और वहां पर जाकर आप इसे परचेस कर सकते हैं। इसके साथ में अगर आप हमारे जो promo code A double F dash tech Mewadi को यूज करते हैं तो आपको सीधा यहां पर 12% का डिस्काउंट मिल जाता है। इतना ही नहीं कि आप सिर्फ इन प्रोडक्ट पर ही 12% का डिस्काउंट पाएंगे, इस website पे जितने भी प्रोडक्ट दिखाई दे रहे हैं उन सभी प्रोडक्ट पर आप 12% का डिस्काउंट ले सकते हैं। दोस्तों अगर वारंटी की बात करते हैं तो यहाँ पर जो inverter है उसके 2 साल की वारंटी मिलती है, battery है वो 60 मंथ यानी कि 5 साल की वारंटी होती है और जो Solar Panel है वो 25 साल की वारंटी मिलती है। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा है ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है, लाइक करना है। साथ में अगर कोई भी सुझाव हो या फिर सवाल हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को जरूर हिट करें। इसके साथ में अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं, किसान टीवी पेज पर, तो उसको तुरंत फॉलो करें ताकि आने वाले वीडियो आप सबसे पहले देख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत, जय राजस्थान, वंदे मातरम।